हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे इस वीडियो में हम लोग R O A R O की नई भर्ती के बारे में और उसके बाद बात करेंगे TGT PGT 2022 परीक्षा तिथि के संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट की। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, दोनों अपडेट हम लोग कवर करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी सूचना।
बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग पेट 2022 की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। पूरी दोस्तों संपूर्ण गाइड बुक आ गई है पेट के लिए और यूपी ट्रिपल एस के लेटेस्ट पैटर्न के आधार पर पूरा सिलेबस इस बुक से आप पढ़ सकते हैं। सारी चीज़ें इसमें डिटेल में दी गई हैं। तो दोस्तों संपूर्ण गाइड बुक तो चक्षु प्रकाशन की आ ही गई है पेट के लिए, साथ ही साथ इनका प्रैक्टिस सेट भी आ गया है जिससे आप अपनी परीक्षा में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। यदि आपको ये किताबें खरीदनी है ऑनलाइन तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। साथ ही साथ ये बुक्स ऑफलाइन मार्केट में भी इजीली अवेलेबल हो जाते हैं।
तो सबसे पहले बात करते हैं R O A R O 2022 की नई भर्ती के बारे में। दोस्तों उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से एक भर्ती आर ओ और ए आर ओ यानी कि रिव्यू ऑफिसर और असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की भर्ती होनी है। समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये भर्ती दोस्तों निकलने वाली है और इसके अधियाचन लगातार लिए जा रहे हैं। अभी कुल रिक्त पदों की बात करें तो 1000 के लगभग पद रिक्त हैं आर ओ ए आर ओ के अलग-अलग विभागों में, लेकिन सभी पदों पर भर्ती अभी नहीं निकल रही है। जितने पदों का अधियाचन लोक सेवा आयोग को मिल जाएगा उतने का ही विज्ञापन जारी होगा। और जानकारी प्राप्त हो रही है कि लगभग 500 पदों का अधियाचन लोक सेवा आयोग को अगले महीने तक मिलने वाला है। बहुत सारे पदों का अधियाचन ऑलरेडी प्राप्त हो गया है, लेकिन सितंबर और यदि इसमें कुछ डिले हुआ तो अक्टूबर तक लगभग 500 पद हो जाएंगे आर ओ ए आर ओ को मिलाकर, और इस साल के अंत तक यानी दिसंबर तक नया विज्ञापन निकलने की सूचना मिल रही है। तो आप लोग अपनी पढ़ाई करते रहिए, तैयारी करते रहिए। एक बहुत बड़ी भर्ती आर ओ ए आर ओ की होने जा रही है। लगभग साढ़े चार सौ से पाँच सौ पदों पर विज्ञापन निकलेगा और जब तक प्री का रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक पदों की संख्या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्तियों में बढ़ सकती है यदि अधियाचन और भी प्राप्त हो जाते हैं तो आगे भी पदों की संख्या बढ़ेगी। 800 से 900 पद फाइनल हो सकते हैं इसमें जब तक कि प्री का रिजल्ट आता है। तो एक बहुत बड़ी भर्ती होने जा रही है। आरओ के लिए ग्रेजुएशन की आवश्यकता होती है, वहीं पर एआरओ के लिए ग्रेजुएशन के साथ ओ लेवल भी मांगा जाता है और अब तो ओ लेवल के समकक्ष बहुत सारी डिग्रियां भी हो गई हैं। तो यदि आपके पास कंप्यूटर में कोई डिप्लोमा है, कोई डिग्री है, तो भी आप एआरओ के लिए अब एलिजिबल हो जाएंगे। तो इस साल के लास्ट तक एक भर्ती आनी है, आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। लोक सेवा आयोग ये भर्ती कराता है तो परीक्षा इसकी स्तरीय होती है, तो आपको बेहतरीन तैयारी करनी होगी। exam पैटर्न और सिलेबस में कोई भी बदलाव नहीं होने जा रहा है, तो आप अपना प्रीवियस ईयर का पेपर देखिए, exam पैटर्न देखिए, सिलेबस देखिए और तैयारी में जुड़ जाइए।
बात करें दोस्तों UP TGT PGT 2022 परीक्षा तिथि के बारे में, तो मैंने आपको बहुत पहले बताया था कि अक्टूबर से नवंबर तक इसकी परीक्षा हो सकती है और आज बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आई है कि इसका exam नवंबर में होगा। नवंबर में परीक्षा कराए जाने की तैयारी चल रही है। मैंने एक और वीडियो में आपको ये सूचना दी थी, बहुत सारे छात्रों को अभी भी कन्फ्यूज़न है कि exam अक्टूबर में होगा या नवंबर में होगा या फिर अगले साल होगा। पूरी पूरे चांसेस हैं नवंबर में exam होने के। अभी हाल ही में 10 अगस्त को एक मीटिंग हुई थी चयन बोर्ड में, जिसमें नवंबर में परीक्षा कराए जाने का प्रस्ताव है। चूँकि अक्टूबर में बहुत सारे परीक्षा केंद्र खाली नहीं है, इसकी वजह से नवंबर में exam कराए जाने की तैयारी चल रही है। और अभी कुछ देर पहले युवा मंच की तरफ से ये सूचना दी गई है कि exam आपका नवंबर में ही होगा। डीआईओएस के माध्यम से भी नवंबर डेट सुझाया गया है, तो आप लग कर अपनी परीक्षा की तैयारी करिए, ज़्यादा समय आपके पास है नहीं। आगे जैसे ही कोई और अपडेट और जानकारी निकलती है आपको सूचना दे दिया जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.